नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, हाल ही में WEF यानी कि world economic forum के द्वारा global risk report को जारी किया गया है और इस रिपोर्ट में इन्होंने, इसमें कोई ये वैसी रिपोर्ट नहीं है जो कि नॉर्मली जिसमें कंट्रीज़ की रैंकिंग होती है। इस रिपोर्ट में इन्होंने केवल ये बताया है कि आने वाले समय में अब जो दुनिया है वो किस किस तरह के risks को देख सकती है। केवल इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी बताया है, इन्होंने risks को आगे क्वांटिफाई भी किया है, कैटेगराइज भी किया है कि आने वाले ज़ीरो से टू इयर्स में कौन से कौन से risk है जो कि दुनिया में आ सकते हैं, तीन से पाँच सालों में कौन से risk हैं जो कि दुनिया में आ सकते हैं और दस सालों में ऐसे कौन से कौन से risk हैं जो कि दुनिया फेस कर सकती है। साथ ही में इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट सॉल्यूशंस भी बताए हैं, कुछ सुझाव भी दिए हैं जिसके चलते हम इन risk से थोड़ा सा अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो जानेंगे इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में, डिटेल में बात करेंगे इस रिपोर्ट के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। याद रखिए, अपनी क्वेरीज आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। I will be happy to answer them. StudyIQ app को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है। और इस ऐप पे फिलहाल चल रही है रिपब्लिक डे सेल, जिसके चलते आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है यदि आप ये वाला कूपन कोड यूज़ करते हैं तो। ऑल्सो यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं और 2021 के Prelims के लिए अपीयर होना चाहते हैं तो इस कोर्स को बाय करना ना भूलें। इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। Right, so as you can see, Business Today की ये न्यूज़ है, job crisis, climate change, infectious diseases, biggest global risk in the next decade, WEF की रिपोर्ट ये कहती है। इसी रिपोर्ट के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। सो, सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगा, ये वाली जो रिपोर्ट है ये असल में सिक्सटीन्थ एडिशन है इस रिपोर्ट का, sixteenth edition of the global risk report 2021। और जो रिपोर्ट थी इसको रिलीज किया गया था एक सर्वेक्षण के आधार पे। ये सर्वेक्षण क्या था? GRPS इसको कहा जाता है, ग्लोबल risk परसेप्शन सर्वे, जिसमें कि साढ़े छः सौ से भी ज़्यादा मेंबर्स ने हिस्सा लिया था जो कि WEF का पार्ट है। और इस GRPS के आधार पर इन्होंने इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया था। सबसे पहले ये कुछ ब्रॉड risks की बात करते हैं। यहाँ पे इन्होंने ये नहीं बोला कि दो साल में या तीन साल में या दस साल में कौन से risks हैं। इन्होंने ब्रीफली बताया कि ये वो वाले risks हैं जो कि आने वाले जो हमारी ग्लोबल पॉपुलेशन है इनको फेस कर सकती है। सबसे पहले नौकरी के नुकसान के जोखिम, यानी कि जॉब लॉस की वजह से जो risk हो सकता है, अ वाइडनिंग डिजिटल डिवाइड, यानी कि एक व्यापक डिजिटल डिवाइड जिसको कि हम डिजिटल गैप कह सकते हैं, डिजिटल इनइक्वालिटी कह सकते हैं, डिजिटल असमानता कह सकते हैं।
डिसरप्टेड सोशल इंटरेक्शंस यानी कि बाधित सामाजिक बातचीत, यानी कि लोगों में आपस में बातचीत कम होना, नॉट ओनली लोगों में, इन जनरल अगर हम कहें सरकारों में आपसी बातचीत कम होना, ठीक है, कम्युनिटीज़ में आपसी बातचीत कम होना, it can be due to any reason, it can be due to religion, it can be due to race, it can be due to anything. उसके बाद abrupt shift in the market, बाज़ारों में अचानक बदलाव आना, ये भी आप देख सकते हैं, ये तो हमें ऑलरेडी देखने को मिल रहा है। इवन दो इकोनॉमीज नेगेटिव में चल रही हैं, लेकिन दुनिया भर के जो शेयर बाजार हैं वो अपनी ऊंचाइयों पे चल रहे हैं, ऐसी ऊंचाइयां जो कि उन्होंने आज तक नहीं देखी थी, हिस्टोरिकल लेवल्स को वो क्रॉस कर चुके हैं, राइट। सो ये कुछ ब्रॉड risks हैं जो कि रिपोर्ट ने बताई हैं, और इन सभी risks था वो बताते हैं कि इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, इसके जो नतीजे हैं, ये काफ़ी ख़राब हो सकते हैं and they can manifest in the form of social unrest, political fragmentation, geopolitical tensions, यानी कि ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं सामाजिक रूप पे, राजनीतिक रूप पे, जियोपॉलिटिकल यानी कि आपको वैश्विक रूप पे ऐसी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। और क्योंकि ये जो जोखिम आएंगे इसके कॉन्सिक्वेंसेस इस तरीके से होंगे, तो कहीं ना कहीं जो इन जोखिमों को ठीक करने वाला हमारा रिस्पॉन्स होगा ये भी उतना अच्छा नहीं हो पाएगा। खैर, अगर हम बात करें इसके बाद रिपोर्ट ने risks को थोड़ा सा क्लासिफाई किया है, इनको कैटेगराइज किया है। सबसे पहले आपके सामने जो हम पेश कर रहे हैं, these are the highest likelihood risks, यानी कि ये वो वाले risks हैं जिनकी संभावना सबसे ज़्यादा उच्चतम है, जिसमें सबसे पहले आता है एक्सट्रीम वेदर, चरम मौसम। दूसरे नंबर पर और तीसरे नंबर पर ऑलमोस्ट सेम चीज़ें हैं जो कि नंबर वन से रिलेट करती हैं। क्लाइमेट एक्शन फेलियर, जलवायु कार्रवाई में विफलता, यानी कि एक तो आपका climate change हुआ, उसको ठीक करने के लिए हमने कुछ स्टेप्स लिए, लेकिन वो स्टेप्स सही से काम नहीं कर रहे हैं, वो वाले स्टेप्स भी फेल हो रहे हैं। ह्यूमन लेड एनवायरमेंटल चेंज, यानी कि मानव के द्वारा निर्मित पर्यावरणीय क्षति, कि हमने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए, मानवों ने कुछ ऐसे कदम लिए जिसकी वजह से जो आपका एनवायरनमेंट है वो काफ़ी डैमेज हो रहा है। Then digital power concentration, digital power का एकाग्रता, अगेन दिस इज समथिंग जो हमने पहले बात करी, किस तरीके से डिजिटल इनइक्वालिटी आ सकती है, बिकॉज कुछ लोग हैं, कुछ कम्युनिटीज़ हैं जिनको कि ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है डिजिटल पावर का, जिसकी वजह से ये एकाग्रता बढ़ती जा रही है। Digital inequality and cyber security failure, digital असमानता और साइबर सुरक्षा की विफलता, ये कुछ ऐसी risks हैं जिनके होने की संभावना सबसे ज़्यादा है। इनफैक्ट रिपोर्ट ने कटाक्ष करते हुए एक चीज़ कही, इन्होंने कहा कि इवन दो साल 2020 के पहले हाफ में हमने दुनिया भर की जो ग्लोबल एमिशंस थी उनको काफ़ी हद तक नियंत्रित कर लिया था, लेकिन 2008-9 का जो वित्तीय संकट था ये उस चीज़ का एविडेंस है कि ऐसी जो एमिशंस होती हैं, ऐसे जो उत्सर्जन होते हैं, ये जल्द ही बाउंस बैक करते हैं, ये ज़्यादा समय तक उस लेवल पर नहीं रहते हैं। सो रिपोर्ट इस चीज़ को लेकर ज़्यादा होपफुल नहीं है कि आगे आने वाले टाइम में जो 2020 में हमने शुरुआत में इतने कम एमिशंस देखे ये सस्टेन नहीं हो पाएंगे, और इस चीज़ को लेकर तो आई एम श्योर रिपोर्ट बिल्कुल सही भी है।
इसके बाद बात करें हाईएस्ट इंपैक्ट risk की, इन दोनों को अगर आप देखें दोनों में काफ़ी फर्क है। हाईएस्ट लाइकलीहुड यानी कि वो वाले risk जिनके होने की संभावना ज़्यादा है, लेकिन हाईएस्ट इंपैक्ट risk यानी कि अगर मान लीजिए ऐसा जोखिम आता है तो इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होगा, सबसे ज़्यादा प्रभावशाली जोखिम इसको कहा जा रहा है। इसमें नंबर वन स्पॉट पे जो है वो इन्फेक्शियस डिजीजेज यानी कि संक्रामक रोग, covid-19. covid-19 को ऑब्वियसली रिपोर्ट ने देखिए लाइकलीहुड में नहीं डाला है, लेकिन इम्पैक्टफुल में डाला है, यानी कि इसके होने की संभावना इतनी नहीं है दोबारा, लेकिन इसका जो इम्पैक्ट था वो देखिए कितना ज़्यादा था। इसके बाद जो सेम जलवायु कार्रवाई विफलता, ये वाला हाईएस्ट लाइकलीहुड में भी है और हाईएस्ट इम्पैक्ट में भी आता है। वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, सामूहिक विनाश के हथियार, इनका जो निर्माण है ये भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। इस चीज़ को लेकर भी रिपोर्ट ने चिंता जताई है। लाइवलीहुड क्राइसिस यानी कि आजीविका संकट, उसके बाद डेट क्राइसिस यानी कि ऋण को लेकर संकट, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रेकडाउन, आईटी के बुनियादी ढांचे टूटना। IT infrastructure can be anything, it can be the internet also, कि अगर ये टूट जाता है तो इसका भी एक risk हमें देखना पड़ सकता है और इसका जो प्रभाव होगा ये बहुत ज़्यादा होगा, राइट। सो बहुत ही अच्छे ढंग से रिपोर्ट ने दोनों तरह के risks को आइडेंटिफाई किया है कि लाइकलीहुड वाले कौन से हैं और इम्पैक्ट वाले कौन से हैं। यही नहीं, रिपोर्ट ये भी बताती है कि आने वाले ज़ीरो से टू इयर्स में कौन से कौन से थ्रेट्स हैं, कौन से कौन से खतरे हैं जिनकी तरफ आज दुनिया देख रही है, जिनकी तरफ आज दुनिया झांक रही है। इट कैन बी रोजगार और आजीविका से जुड़े हुए संकट यानी कि एम्प्लॉयमेंट और लाइवलीहुड से जुड़े हुए क्राइसिस। उसके बाद ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्होंने बताया है वाइड स्प्रेड यूथ डिसइल्यूजनमेंट यानी कि व्यापक रूप से युवा मोहभंग, यानी कि युवाओं में सडनली एक डिसइल्यूजनमेंट आएगा। इसके बारे में मैं आगे जाके आपसे फिर से बात करूंगा ब्रीफली, इसको याद रखिएगा। Then again digital inequality, digital असमानता, इकोनॉमिक स्टैग्नेशन यानी कि आर्थिक ठहराव, human made environmental damage, again मानव निर्मित पर्यावरणीय क्षति, और ये अगेन फिर से रिपोर्ट बोलती है इरोजन ऑफ सोशल कोहेशन, सामाजिक सामंजस्य का क्षरण, टेररिस्ट अटैक्स, आतंकवादी हमले। इसमें कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप समझेंगे, इसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे जो वाइड स्प्रेड यूथ डिसइल्यूजनमेंट है। लेकिन अगेन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी तरफ हम ऑलरेडी देख रहे हैं। डिजिटल इनइक्वालिटी बहुत कॉमन है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके सामने है, देखिए ऑनलाइन एजुकेशन आ चुकी है, लेकिन ये ऑब्वियसली आप भी जानते हैं कि ऑनलाइन एजुकेशन का जो एक्सेस है ये हर एक वर्ग के लोगों को नहीं मिल पाता है। स्पेशली गांव जैसे एरियाज़ में जहाँ पे ग्रामीण इलाकों में जहाँ पे अभी तक इंटरनेट की सुविधा भी अवेलेबल नहीं है, तो क्या आपको लगता है वहाँ पे लोग यूट्यूब पे वीडियोस देख पाते होंगे या फिर क्या वहाँ पे लोग जो है ऑनलाइन एजुकेशन को एक्सेस कर पाते होंगे? एक और आपके सामने चैलेंज है इकोनॉमिक स्टैग्नेशन का, ये बड़ा कॉमन है। अभी देखिए मैंने आपको बताया शेयर मार्केट्स अपनी चरम सीमा पर हैं, बहुत ऊपर जा चुकी हैं, लेकिन economy अभी भी नेगेटिव में है, जीडीपी ग्रोथ अभी भी नेगेटिव में है। सो ये चीज़ें भी आपको देखने को मिल रही हैं जो आपके सामने हैं।
इरोजन ऑफ सोसाइटल कोहेशन, सामाजिक सामंजस्य का क्षरण, ये भी बहुत कॉमन है। आज की डेट में कम्युनिटीज़ आपस में टूट रही हैं, ठीक है, लोग एक दूसरे के साथ रहना पसंद नहीं करते हैं, इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स आ रहे हैं। ये कुछ ऐसे थ्रेट्स हैं जो कि हमें आने वाले ज़ीरो से दो साल में ही देखने को मिल जाएंगे। पाँच से दस साल में क्या-क्या risks हैं जो कि हम देख सकते हैं। इसमें अगेन सबसे टॉप पे इन्होंने जैव विविधता के नुकसान यानी कि एनवायरमेंटल पर्यावरणीय क्षति में इन्होंने कहा है कि बायोडिवर्सिटी लॉस सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट हो सकता है। Then we have natural resource crisis, प्राकृतिक संसाधनों का संकट, क्लाइमेट एक्शन फेलियर, फिर से वही वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, फिर से वही adverse effects of technology. Adverse effects of technology I am sure आज भी हम देख रहे हैं, लेकिन ये रिपोर्ट बोलती है कि आने वाले पाँच से दस साल में इसका risk काफ़ी प्रोमिनेंट हो सकता है। प्रौद्योगिकी के प्रतिकूल प्रभाव, कोलैप्स ऑफ स्टेट्स और मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस की, राज्यों या फिर बहुपक्षीय संस्थानों का पतन भी हमें देखने को मिल सकता है आने वाले पाँच से दस सालों में। सो ऑल इन ऑल देखिए रिपोर्ट ने काफ़ी कुछ कहा है, लेकिन उस पर्टिकुलर चीज़ को हमने आपके लिए एक ब्रीफ में यहाँ पे बताया है कि शॉर्ट टर्म risk क्या है, मीडियम टर्म risk क्या है, लॉन्ग टर्म risk क्या है। हर एक में हमने टॉप थ्री risk आपके सामने शेयर किए हैं। शॉर्ट टर्म में सबसे पहले इन्फेक्शियस डिजीज आता है, मीडियम टर्म में आईटी इंफ्रा का ब्रेकडाउन आता है, लॉन्ग टर्म में स्टेट का कोलैप्स आता है, जिसको लेकर रिपोर्ट ने चिंता जताई है। यही नहीं, रिपोर्ट ने यह भी बोला है, देखिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है कि risk किस तरीके से थ्रेट में बदलता है, कि जो आपका जोखिम है, risk वो चीज़ है जो कि अभी तक हुआ नहीं है, हो सकता है, थ्रेट वो चीज़ है जिसके होने की संभावना थोड़ी बढ़ चुकी है। तो रिपोर्ट ने ये कहा है कि economic risks can take three to five years before they fester into becoming global threats, ठीक है। और इसमें क्या-क्या सिग्नल्स हैं जिनकी तरफ आपको देखना है। एसेट बबल्स, एसेट बबल क्या है? फॉर एग्जाम्पल अभी क्या हो रहा है, शेयर मार्केट का ही एग्जाम्पल फिर से ले लीजिए कि जिस तरीके से शेयर मार्केट में शेयरों के दाम बढ़ते जा रहे हैं, ये चीज़ दिखाती है कि जहां पर economy अभी तक संकट से बाहर नहीं निकली है, लेकिन फिर भी शेयर मार्केट आपको एक बबल में नजर आ रही है। एक ऐसा बबल है जो कभी भी बर्स्ट कर सकता है और उसके बाद इमीडिएटली शेयरों के प्राइसेस नीचे आ सकते हैं। प्राइस इंस्टेबिलिटी यानी कि जो मूल है उसमें आपको अस्थिरता देखने को मिल सकती है, सडन इन्फ्लेशन, सडन डिफ्लेशन, ऐसी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। और तब जब ये चीज़ें हो जाएंगी तब ये केवल एक risk नहीं रह जाएगा, तब ये आपके सामने खतरा बन जाएगा। उसके बाद कमोडिटी शॉक्स, जो आपकी कमोडिटीज़ हैं उसमें आपको शॉक्स देखने को मिल सकते हैं, प्राइसेस में आपको शॉक्स देखने को मिल सकते हैं। आपको ध्यान होगा जब covid-19 चल रहा था उस टाइम पे एक ऐसा टाइम आया था जब तेल का प्राइस नेगेटिव में चला गया था, यानी कि अगर आप तेल खरीदेंगे तो साथ में आपको पैसा भी दिया जाएगा। सिमिलरली डेट क्राइसिस, ये भी ये चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके सामने हो सकती हैं, ऋण के संकट आपके सामने आ सकते हैं। और जब ये होता है then you are no longer looking at risk, then you are looking at a threat. यही नहीं, रिपोर्ट ने दो चीज़ों को लेकर बहुत ही डिटेल में बात की है। One is digital gap, second is youth disillusionment. Digital gap जिसके बारे में बात कर चुके हैं, डिजिटल असमानता है या फिर डिजिटल हम कह सकते हैं डिफरेंसेस हैं। ये ये कहना चाह रही हैं कि covid-19 की वजह से ऑलमोस्ट हर एक वॉक ऑफ लाइफ में हमें डिजिटाइजेशन देखने को मिली है, लेकिन global risk report emphasises that digital inequality could become a critical short term threat, कि ये शॉर्ट टर्म में एक बहुत ही बड़ा थ्रेट बन सकती है। इनफैक्ट इन्होंने कहा है widening digital gap can worsen societal fractures and undermine prospects for an inclusive recovery. अभी क्या है, देखिए रिपोर्ट ये कहती है कि आने वाले समय में हम चाहते हैं कि जो रिकवरी हो, जो हमारे दुनिया की रिकवरी हो, एक तरीके से पुनर्जन्म हो, वो इंक्लूसिव हो, समावेश हो, यानी कि ऐसा ना हो कि केवल कुछ वर्ग हैं जो आगे बढ़ रहे हैं, कुछ लोग हैं जो आगे बढ़ रहे हैं, बाकी लोग पीछे छूट जा रहे हैं। ये रिपोर्ट ये कहती है कि जैसे जैसे आपका डिजिटल गैप बढ़ता जा रहा है तो उस केस में आपकी इंक्लूसिव रिकवरी का जो सपना है वो आपसे दूर जाता जा रहा है। ठीक है, सेकेंड चीज़ जिसको लेके इसने काफ़ी ज़्यादा चिंता जताई है, that is the risk of youth disillusionment. Now इसमें क्या है कि जैसे जैसे अभी देखिए, अभी जो इतनी बड़ी चुनौती हमने देखी covid-19 की, पूरी दुनिया ने देखी, राइट, इसमें इकोनॉमिक चैलेंजेस, एनवायरमेंटल चैलेंजेस और एम्प्लॉयमेंट चैलेंजेस भी ऑलमोस्ट कई लोगों ने देखे, लेकिन the global community has largely neglected the risk of youth disillusionment. Youth जो है, ये जो युवा हैं, ये देखिए सबसे ज़्यादा पावर असल में यही रखते हैं। अगर ये एक साथ आ जाते हैं तो ये बड़ी-बड़ी मूवमेंट्स शुरू कर सकते हैं। और रिपोर्ट ने यही कहा है कि जो वैश्विक कम्युनिटी है, जो ग्लोबल कम्युनिटी है, समुदाय है, इन्होंने कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर risk को दरकिनार किया है, नज़रअंदाज किया है, जो कि आगे जाके बहुत ही बड़ा क्रिटिकल थ्रेट बन सकता है इन द शॉर्ट रन। इसका इन्होंने उदाहरण भी दिया है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप इस चीज़ को समझें तो ये कहना चाहती है रिपोर्ट, ये कहना चाहती है कि देखिए जो यूथ डिसइल्यूजनमेंट है वो जो दुनिया में अभी तक हमने कुछ गेन्स हासिल किए थे, फॉर एग्जाम्पल कहीं पे कुछ पॉलिटिकल गेन्स हासिल किए थे, कहीं पे कुछ सोश-, अ, सोशल गेन्स हासिल किए थे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें, भारत में हमने, अ, बहुत लंबी फाइट के बाद आर्टिकल 377 को जो है खारिज करवाया था, ठीक है। उसके बाद एडल्ट्री जो कि काफ़ी लंबे समय से, अ, भारत में चलता आ रहा था, इसको खारिज करवाया गया था। तो ये दोनों ही कहीं ना कहीं अपने आप में सोशली काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। लेकिन ये कहना चाहती है कि अगर हमने यूथ के डिसइल्यूजनमेंट को इग्नोर किया, हो सकता है कि hard fought societal wins could be negated if the current generation lacks adequate pathways to future opportunities. अगर हमने नहीं ध्यान दिया कि वो आगे किस तरीके से बढ़ रहे हैं, तो शायद ये जो सोसाइटल गेन्स हमने अभी तक बड़ी मुश्किल से हासिल किए थे, ये शायद वापस सिचुएशन वहीं पे जा सकती है। अगर मान लीजिए जो, जो युवा लोग हैं उनका विश्वास खत्म हो जाता है आज के इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस में, तो हो सकता है कि वो कुछ ऐसे आंदोलन शुरू कर दें जिसकी वजह से अगेन जो हमारे गेन्स अभी तक हमने हासिल किए थे उन पे हमें पीछे जाना पड़े। तो ये दो चीज़ों को लेके रिपोर्ट काफ़ी सीरियस है। इसके अलावा आई हैव टोल्ड यू ये एक पूरा, अ, लिस्ट है जो कि रिपोर्ट ने बताया है शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म में। एंड फाइनली रिपोर्ट ने बताया है कुछ सजेशंस। रिपोर्ट ने ये कहा है कि अगर आप यहाँ पर ये चीज़ें करते हैं तो शायद जो आपका जो risks हैं ये थोड़े से कम हो सकते हैं और ये शायद इतनी जल्दी ना आए, कुछ समय के बाद आए। इसमें इन्होंने एग्जाम्पल दिया है to formulate analytical frameworks that take a holistic and systems-based view of risk impacts, investing in high-profile risk champions, improving risk communication and combating misinformation. ये मैं समझता हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मिसइंफॉर्मेशन को कम्बैट करना, इससे लड़ना बहुत ही अनिवार्य है। Exploring new forms of PPP on risk preparedness, public private partnerships, आपको और नई नई तरीके की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप एक्सप्लोर करनी होंगी सो दैट आप जोखिम को लेके तत्पर रहें, आप हमेशा तैयार रहें कि जोखिम से पहले ही अगर आप तैयार हैं तो उसको आप काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ये कुछ सजेशन हैं जो कि इस रिपोर्ट ने दी हैं। So this is all in this video. इसी के साथ इस वीडियो को करता हूँ समाप्त। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.